हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 19 April 2021 और आज के the Hindu newspaper को हम लोग डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। आप इसकी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं टेलीग्राम से, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा Parivartan IAS Academy टेलीग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। आज वीडियो थोड़ा लेट हो गया है, लेकिन कल से कोशिश करेंगे कि छः बजे से पहले पहले वीडियो आप लोगों को मिले। फ्रंट पेज पे एग्जाम पर्सपेक्टिव से कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, तो हम पहले पेज पे आज कोई भी डिस्कशन नहीं करेंगे। डायरेक्ट हम शुरू करेंगे एडिटोरियल पार्ट से, उसके बाद न्यूज़ को कवर करेंगे। एडिटोरियल में तीन एडिटोरियल ऐसे हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, और जो एडिटोरियल करंट अफेयर में होगा या न्यूज़ में होगा और डिटेल से डिस्कशन करने की जरूरत होगी वहाँ डिटेल से डिस्कशन करेंगे, और जहाँ पर लगेगा कि समराइज फॉर्म में काम चल सकता है वहाँ पे समराइज फॉर्म में डिस्कशन करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे नॉर्मल is good करके एक आर्टिकल दिया गया है। ये article basically Indian meteorological department जो कि मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज के अंडर काम करता है, उसने फोरकास्ट करा है मानसून को लेकर। ये एक इंपॉर्टेंट है, ज्योग्राफी के लिए भी इंपॉर्टेंट है, और ओवरऑल अगर आप इंडियन इकोनॉमी को ऑब्जर्व करेंगे, क्योंकि मानसून बेस्ड इकोनॉमी है खासकर एग्रीकल्चर सेक्टर में, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता पूरा का पूरा सिनेरियो। तो इंटरने इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी ने ये कहीं ना कहीं ये कंटिन्यू कि वो कंटिन्यू करे, इस बात की इंश्योर किया जाएगा, और इस बात को फोकस किया जाएगा कि बिजनेस एंड सर्विसेज सेक्टर, क्योंकि आईएमडी का जो प्रिडिक्शन होता है वो इंपॉर्टेंट होता है बिजनेस और सर्विसेज सेक्टर के लिए, एग्रीकल्चर के लिए तो होता ही होता है, इन सेक्टर के लिए भी इतना ही इंपॉर्टेंट होता है। इसमें एक फोरकास्ट किया गया, एक प्रिडिक्शन किया गया कि मानसून जो है वो नॉर्मल रहने की पॉसिबिलिटी है। अगर मानसून नॉर्मल रहते है इसका क्या मतलब होता है, 96% से 104% का जो के बीच में एवरेज माना जाता है, ये कह सकते हैं कि नॉर्मल नॉर्मल जो है मानसून इस बार रहने वाला है। इसमें जून सितंबर के आसपास का जो पीरियड होता है, क्योंकि जून में स्टार्ट होता है और सितंबर में मानसून का जो कंप्लीट फेज है जो ख़त्म हो जाता है, और इसमें फ्रिक्वेंसी रहती है 88 सेंटीमीटर के आसपास, ठीक है। और इसमें लॉन्ग पीरियड एवरेज को एनालिसिस किया जाता है। लॉन्ग पीरियड एवरेज का मतलब क्या है, 1961 से 2010 तक का टाइम पीरियड, राइट। इसके बाद अगले अब क्योंकि 20 ईयर इंक्लूड हो जाएंगे, ये टाइम जो चेंज होता रहता है, इसमें लगभग 50 साल के बेसिस पर एनालिसिस किया जाता है। तो ऐसा नहीं कि ये केवल एक साल में दो साल के बेसिस पर एनालिसिस किया जाता है। वेदर और क्लाइमेट में डिफरेंस होता है। वेदर एक पर्टिकुलर टाइम पर्टिकुलर डे के लिए हो सकता है, और लेकिन क्लाइमेट जो है एक लंबे टाइम का वेदर को एनालिसिस करते हुए उसकी एवरेज को आप बोल सकते हैं क्लाइमेट सिचुएशन, ठीक है। तो दोनों में डिफरेंस है। इसी तरीके की यहाँ पर बताया गया, इस एनालिसिस के बेसिस पर या फोरकास्ट के बेसिस पर दो तीन चीज़ें समझ सकते हैं। पहला, अपडेट किया गया है, यानी जो जून में मानसून शुरू होगा उसमें पहली एक पहले अपडेट होती है अप्रैल में, उसके बाद अपडेट होगी या तो मई एंड में हो जाएगी अर्ली जून में, कि क्या किस तरीके की मानसून जो वो प्रिडिक्शन किया जाता है। इसमें north west India, north east India, central India और सदर्न पेनिनसुला के अंदर किस तरीके की रेनफॉल या किस तरीके की बारिश या कितनी बारिश होने वाली है, जिससे क्योंकि ये पूरा का पूरा सीजन जो होता है जुलाई अगस्त ये वाला पूरा का मई मई, अप्रैल, सॉरी अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ये वाला पूरा का पीरियड होता है। इसमें एग्रीकल्चर की जो बिजाई जिसको बोलते हैं, खेती में बिजाई का जो सीजन माना जाता है, इसलिए इंपॉर्टेंट होता है। अगर ये प्रिडिक्शन हो जाता है किस तरह की बारिश होगी तो ये किसानों के लिए भी और एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए भी फ़ायदेमंद होते हैं। और भारत का एग्रीकल्चर सेक्टर जो है वो हाईली डिपेंडेंट है मानसून के ऊपर, और ख़ासकर क्योंकि अब देखेंगे साउथ इंडिया के अंदर बहुत सारी ऐसी रिवर डिस्प्यूट है क्योंकि पानी की शॉर्टेज हो जाती है, तो मानसून एक इम्पोर्टेंट सोर्स भी है उनको कंटिन्यू करने को लेकर। इनके अलावा मानसून पैटर्न को एनालिसिस करना या मानसून इस पर, किस प्रकार की रहने वाली है, इसका एक अलग तरीके से भी कहीं ना कहीं इंपॉर्टेंट यूज़ किया जाता है डेटा को लेकर। डेटा का इसलिए यूज़ किया जाता है क्योंकि अगर ये डेटा हो तो प्रिपेयर एक प्रिपेयरनेस की जा सकती है कहाँ पर, जैसे 2019 और 20 में आईएमडी ने फोरकास्ट किया था कि नॉर्मल मानसून रहने वाली है, यानी मानसून जो है वो नॉर्मल रहेगी, लेकिन उस पर इम्पैक्ट हुआ और वो कहीं ना कहीं 110 परसेंट एक सौ नौ परसेंट कुछ जो है वो ज़्यादा देखने को मिली। और इसमें सेंट्रल इक्वेटोरियल पैसिफिक ये वाला जो रीजन है, यहाँ पर आप देखेंगे, ये अगर ये मान लेते हैं ये पैसिफिक का पूरा रीजन है, ठीक है, इस पैसिफिक रीजन में आप सेंट्रल में इस तरह की आप चीज़ें मान सकते हैं। लेकिन जो ये वाला रीजन है जहाँ पर पेरू के पेरू वाला जो रीजन है, इससे एनालिसिस किया जाता है कि अल नीनो और इसके बाद ला नीनो, इनका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा वो एनालिसिस करने के बाद ही पता चलता है। और उसका क्योंकि डेफिनेटली अगर ये वाला एरिया जो है यहाँ से वार्म करंट, ओशन करंट जो है वो इम्पैक्ट करती है पूरे के पूरे रेनफॉल पैटर्न को लेकर, उसी के उसका असर होगा मानसून के ऊपर भी। अगर ये वार्म हो रहा ओशन तो इसका डेफिनेटली असर जो है वो हमारी आ, हमारी मानसून पैटर्न पर भी होगा। अल नीनो, ला नीनो, इस तरह की स्टेट में वर्ड आप ज़रूर पढ़ना, आपको ज्योग्राफी के अंदर भी पढ़ने को मिलेंगे। इनके अलावा इसी में अगर आप देखेंगे इंडियन ओशन डाइपोल एक वर्ड यूज़ किया गया, इंडियन ओशन डाइपोल ये जो एग्जैक्ट वर्ड यूज़ किया गया ये UPSC प्री में सवाल एक बार हुआ था, तो इसको ध्यान रखेंगे। इंडियन ओशन डाइपोल है क्या basically? Indian Ocean dipole is defined by difference in sea surface temperature between two areas. दो एरियाज के बीच के टेम्परेचर को डिफाइन करता है, जिसमें एक वेस्टर्न साइड आप देखेंगे अरबियन सी है और वेस्टर्न इंडियन ओशन, और ईस्टर्न साइड जो है वो ईस्टर्न इंडियन ओशन जो है वो साउथ ऑफ इंडोनेशिया, इस वाले पर्टिकुलर रीजन को माना जाता है कि इंडियन ओशन डाइपोल है। ये अफेक्ट करता है क्लाइमेट को, ऑस्ट्रेलिया का हो या दूसरी कंट्रीज़ को जिसके अराउंड है, ठीक है। यानी आप इसको कह सकते हैं कि ये इंडियन अल नीनो की तरह है, जैसे अल नीनो या ला नीनो हो या तो भारत के कॉन्टेक्स्ट में भी इसका असर होगा। तो ये इंपॉर्टेंट ये वर्ड के बारे में आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा इस पेज में अगर आप देखेंगे, क्योंकि मानसून के पैटर्न के या मानसून के फोरकास्ट की एनालिसिस करने में या जो प्रिपेयरनेस होती है उसको करने में मदद मिलती है, खासकर जो डिजास्टर प्रिपेयरनेस होती है। आपने कई जगह देखा होगा कि मानसून के टाइम पे कई सारी सिटीज़ के अंदर जैसे चेन्नई है या केरला के अंदर फ्लड जैसी सिचुएशन देखने को मिली, तो अगर उसके लिए पहले से हमें पता हो कि बारिश ज़्यादा हो सकती है तो हम उसके लिए एक प्लानिंग कर सकते हैं। इनमें कई सारे बिजनेस और सर्विसेज सेक्टर है, खासकर ऐसी इंडस्ट्री जो कि साइंस एंड इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड है वो उस उसके बेसिस पर ही काम करती है। तो ये इंपॉर्टेंट है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट और पूरा का पूरा मानसून सेशन, ठीक है। सेकंड आर्टिकल है क्यूबा के बारे में, और क्यूबा एक कंट्री है जिसके बारे में मैं आपको मैप में दिखा दूं। ये यहाँ पर आप देखेंगे जस्ट अमेरिका और मैक्सिको के बिल्कुल क्लोज पड़ेगी क्यूबा, एक आइलैंड कंट्री है। और रिसेंटली जो डोमिनिकन रिपब्लिक भी न्यूज़ में रहा था क्योंकि यहाँ पर हमने वैक्सीन मैत्री के तहत जो है वैक्सीन सप्लाई करी थी। क्यूबा जो है इंपॉर्टेंट है, हिस्टोरिकल एक बैकग्राउंड रहा है, तो क्यूबा के बारे में हमें थोड़ा सा पढ़ना इंपॉर्टेंट माना जाता है। क्यों पढ़ना इंपॉर्टेंट माना जाता है? कई सारी चीज़ें जो रिलेट कर सकते हैं, कई एग्जांपल आप दे सकते हैं अपने मेंस के आंसर राइटिंग के अंदर। यहाँ पर क्यूबा के जो पॉलिटिकल पार्टी थी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया, उसके हेड थे जो राउल कास्त्रो, उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया, रिटायरमेंट ले लिया। और कास्त्रो ब्रदर्स ये कहीं ना कहीं माना जाता है कि इन्होंने रूल किया कंट्री के अंदर हिस्टोरिकली 1959 से लेकर अब तक। अब ये माना जा रहा है कि एक अच्छा चांस है क्यूबा के पास कि वो इंश्योर करे कि एक पॉलिटिकली इकोनॉमिक चेंज वहाँ पर देखने को मिले। 1959 के बाद ये कहीं ना कहीं इन्होंने कैप्चर करी और 2006 के सिक्स के अंदर जो इनके भाई थे, पहले वो फ़ाइदल कास्त्रो वहाँ पर शासन कर रहे थे, बाद में इनके छोटे भाई को इन्होंने कहा कि भाई आप रूल करिए, यानी दोनों भाई ने शासन किया ऑलमोस्ट 2018 तक इनडायरेक्टली। लेकिन पॉलिटिकल पार्टी जो थी कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ क्यूबा जो आप बोल सकते हैं, उसमें इन इनका एक इंपॉर्टेंट रोल था। बाद में अभी 2021 में रेजिग्नेशन दे दिया और अब ये पूरी पावर जाएगी डाइज केनॉल करके एक पर्सन है वहाँ पर, और इनमें ये शिफ्ट की जाएगी। तो ये अपने आप में एक अलग तरीके का रोल प्ले करते हैं। अब माना जाता है कि क्यूबा एक इम्पोर्टेंट इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव से इम्पोर्टेंट, हालांकि इकोनॉमी जो है उन्होंने कई सारे रिस्ट्रिक्शन लगाए गए थे और कई सारे रिस्ट्रिक्शन होने की वजह से कई सारी चीज़ें यहाँ पर देखने को मिली। इससे पहले हमने देखा था कि क्यूबा और यूएस के डेफिनेटली रिलेशन अच्छे नहीं है। रीज़न इज़ that क्योंकि ये जो है इनके रशिया से रिलेशन अच्छे थे और एक क्यूबन मिसाइल सिस्टम के बारे में हम पढ़ते हैं 1961 टू के आसपास जो हुआ था, और उसके पीछे रीज़न ये था क्योंकि यहाँ पर एक माना गया था कि मिसाइल जो है तैनात कर दी थी, और इसमें क्योंकि ये बिल्कुल यूएसए के पास है और अगर यहाँ पर न्यूक्लियर मिसाइल या इस तरह की मिसाइल खड़ी हो जाएगी तो डेफिनेटली चैलेंज हो। उसके बाद से इनके रिलेशन बिल्कुल अच्छे नहीं है। बराक ओबामा जब प्रेसिडेंट थे तब कोशिश की गई थी, एम्बेसी खोली गई थी, लेकिन फिर डोनाल्ड ट्रंप की गवर्नमेंट में कोई ऐसा रिलेशन में प्रोग्रेस नहीं हुई दोनों कंट्रीज़ के बीच में, ठीक है। अब क्योंकि ये क्लोज्ड इकोनॉमी है। क्लोज्ड इकोनॉमी का मतलब क्या होता है कि कोई एक्सपोर्ट और इंपोर्ट इतना ज़्यादा नहीं होता और लगभग लगभग क्लोज्ड इकोनॉमी है। हालांकि इस टाइम पे दुनिया में ऐसी कोई भी इकोनॉमी नहीं है जो क्लोज्ड इकोनॉमी हो, यानी कोई भी इकोनॉमी जो है अपने आप में सेल्फ सफिशिएंट नहीं कह सकते। फॉर एग्जांपल अगर आप चाइना का भी एग्जांपल लेंगे, चाइना भी सेल्फ सफिशिएंट नहीं है। और दूसरा, अगर चाइना क्लोज इकोनॉमी हो जाएगा तो उस, क्योंकि वो एक मैन्युफैक्चरिंग इकोनॉमी है और अगर एक्सपोर्ट नहीं करेगी तो कंट्री की जो इकोनॉमी है वो अपने आप में डिग्रेड हो जाएगी। तो इन, जो एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट माना जाता है दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन इन्होंने क्या किया, अपनी इकोनॉमी को बिल्कुल क्लोज कर दिया। लेकिन क्यूबा की जो अचीवमेंट मानी जाती है वो दो फील्ड में बहुत इंपॉर्टेंट है, पहला एजुकेशन और सेकंड है हेल्थ केयर में। यही मैं बोल रहा था कि जब भी आपको टाइम मिले, क्यूबा के एजुकेशन और हेल्थ सेक्टर में इन्होंने क्या रोल प्ले किया था वो आप ज़रूर स्टडी करना। इनके अलावा कई सारे क्रिटिक्स ये मानते हैं कि क्यूबा का जो मॉडल था उसको ओपन करने का बहुत ही स्लो डाउन रहा एज कंपेयर टू दूसरी कम्युनिस्ट इकोनॉमी जैसे चाइना है। उन्हें 1978 के बाद बैकडोर पॉलिसी के थ्रू जो है चाइना ने अपनी इकोनॉमी को धीरे धीरे खोलना शुरू किया। लेकिन यहाँ पर इन्होंने काफ़ी रिस्ट्रिक्शन लगाए गए। 1990 के बाद जब यूएसएसआर का डिवीज़न होता है वेरियस सेंट्रल एशियन कंट्रीज और कई सारी कंट्रीज में लगभग 15 देशों में डिवीज़न हुआ था। एग्जैक्टली आप इसमें नंबर जो है वो अप डाउन हो सकता है, लेकिन अप्रोक्सीमेटली 15 कंट्री में यूएसएसआर का ये सोवियत संघ जो जिसको उस टाइम बोलते थे डिवीज़न हुआ। इसके बाद कई सारी ऐसी कंट्री है जैसे वेनेजुएला, इक्वाडोर जो सपोर्ट करती थी क्यूबा को, लेकिन दोनों ही कंट्री खासकर वेनेजुएला जो है वो पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल क्राइसिस जो फेस कर रही है और डोना-, डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पीरियड में कोई खास प्रोग्रेस नहीं हुई। इनके अलावा ये इकोनॉमी जो है क्यूबा की इकोनॉमी टूरिज़्म पर भी बहुत ज़्यादा डिपेंडेबल है और अभी कोविड नाइन्टीन की वजह से वहाँ पर 11% का कॉन्ट्रैक्शन देखने को मिला, फूड शॉर्टेज है, ये कई सारी चीज़ें जिसकी वजह से अभी भी इस पर्टिकुलर कंट्री में रिफॉर्म की जो हम बात करते हैं या इस कंट्री के रिवाइवल की जो बात करते हैं वो आने वाले टाइम में ही पता चलेगी और एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है पॉलिटिकल ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू। ठीक है, तो ये आर्टिकल भले ही एग्जाम में ना आए, हो भी सकता है एग्जाम में पूछा भी जाए, लेकिन इंपॉर्टेंट हो सकता है कंसेप्ट को समझने में पूरी दुनिया में इस टाइम चल क्या रहा है। इसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की पावर क्या है, इसको लेकर एक एडिटोरियल दिया गया। The election commission of India can not be a super government, यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया एक सुपर गवर्नमेंट नहीं हो सकता। और इसको लेकर ये बोला गया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास पावर क्या है, कैसे फंक्शन करता है, उस चीज़ को लेकर एनालिसिस किया गया। आप लोगों को, अ, जो इस तरह के आर्टिकल, अ, बिल्कुल समराइज फॉर्म में मैं आपको से डिस्कस करूंगा ताकि आप कंसेप्ट टू द पॉइंट जो समझ सके। पूरा एडिटोरियल पढ़ने की रिक्वायरमेंट नहीं है, बहुत डिटेल में एडिटोरियल दिया गया है, राइट।
बात करते हैं, सीधा मुद्दे पर आते हैं। टी एन शेषन जो है एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर बने थे जब, तो उन्होंने आर्टिकल 324, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन में जो वेरियस पार्ट्स दिए गए हैं उसी में से इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बारे में आर्टिकल 324 जो है डिस्कस करता है और क्या और किस तरह की पावर जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को है। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है भारत में किस किस पोस्ट के लिए किस किस के इलेक्शन जो कंडक्ट करवाता है, वो आपको नीचे कमेंट करना है। इसमें बताया गया कि आर्टिकल 324 के अंदर जो प्रोविज़न है उसमें उसके बाद एक केस हुआ था, केस का नाम है Mohinder Singh Gill versus chief election commission commissioner 1978 में, और सुप्रीम कोर्ट के I think S C eight five one दिया गया। मुझे एग्जैक्टली इसका मतलब नहीं पता, लेकिन हो सकता है कि रूलिंग नंबर हो या केस नंबर कुछ भी हो सकता है। आप इसमें पर्टिकुलर केस समझ सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट का केस था Mahinder Mohinder Singh Gill versus chief election commissioner, article three seven three twenty four के बारे में डिस्कशन करता था। इसके अंदर बताया गया कि इसके अंदर free and fair election conduct करवाने की रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की है और इसके लिए वो ऑल नेसेसरी स्टेप जो उठा सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस के अंडर। ये आप इंपॉर्टेंट इसमें सब्जेक्ट देखने को मिलेगा। इसके बाद आता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट है क्या बेसिकली, सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा इशू की जाती है और जैसे ही इलेक्शन डिक्लेयर होता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो इम्प्लीमेंटेशन हो जाती है। तो ये क्या है basically, a set of guideline meant for political party, candidate and government. यानी जो पॉलिटिकल पार्टी है, कैंडिडेट और गवर्नमेंट तीनों के लिए गाइडलाइन होती है कि इस तरीके से आपको एक पूरा इलेक्शन लड़ना है और ड्यूरिंग इलेक्शन ये पूरा प्रोसेस रहता है। इस मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का ओरिजिन जो माना जाता है अलग-अलग लेवल पर होता है और मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है सभी पॉलिटिकल पार्टीज, खासकर जो रिकग्नाइज्ड है, जो लिस्टेड पॉलिटिकल पार्टी है, चाहे वो नेशनल लेवल की हो, स्टेट लेवल की हो, उनके थ्रू एक म्यूचुअल कंसेंस हुआ था या एक आपसी सहमति के बेसिस पर ये बनी थी। नाइनटीन सिक्सटी के आसपास केरला गवर्नमेंट में जो असेंबली इलेक्शन हुए थे उस टाइम पे ये माना गया कि वहाँ पर इसको अप्रोच किया गया। इसके बाद 1991 में जब भारत में इलेक्शन हुआ तो उसके बाद से कहीं ना कहीं ये इन्फोर्सेबल जो है वो स्ट्रिक्टली इन्फोर्सेबल किया गया और इसके थ्रू जो है बेसिकली कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन को कोशिश किया जाता है कि उनमें इम्प्लीमेंटेशन किया किया जाए और इसमें डायरेक्शन होते हैं, इंस्ट्रक्शन होते हैं, क्लैरिफिकेशन, कई सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। लेकिन मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो एनफोर्सेबल नहीं है, ये एक बड़ा रीज़न है और इसको आ, कहीं ना कहीं लीगल बैकिंग इसके पीछे नहीं है, यानी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट को किसी लॉ के थ्रू इम्प्लीमेंटेशन नहीं किया गया है। पहले ये माना जाता था कि इसको एक रिकमेंडेशन भी दी गई थी कि इसको people representation of people act 1951 के अंडर इसको इंक्लूड किया जाए, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से एग्री नहीं हुआ। रीज़न ये मानता है कि अगर इसको रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के अंडर इंक्लूड कर दिया गया तो इसका मतलब क्या होगा कि इलेक्शन के जो प्रोसेस है उसमें पूरी चीज़ें कोर्ट के अंदर जाएगी और इसकी वजह से डिले वहाँ पर होगा।
अब यहाँ पर कई सारी चीज़ें होती है कि एक तो अनरिजॉल्व क्वेश्चन होगा। अनरिजॉल्व क्वेश्चन का मतलब क्या है कि अगर पैराग्राफ सिक्सटीन वन ए को देखेंगे आप, election symbol reservation and allotment order 1968, इस ऑर्डर को आप देखेंगे तो इसमें ये बोला गया कि कमीशन जो है विड्रॉ कर सकता है, सस्पेंड कर सकता है किसी पॉलिटिकल पार्टी जो कि रिकग्नाइज है उसकी रिकग्निशन को लेकर, और ये model code of code of conduct कोई रिफ्यूज़ करता है तो उस कॉन्टेक्स्ट के मामले में। लेकिन क्या इस तरह की पावर एक्चुअल में जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को है? ट्रांसफ़र ऑफ ऑफिशियल की पावर हो सकती है, क्योंकि गवर्नमेंट, आपने देखा होगा रिसेंटली वेस्ट बंगाल के अंदर इलेक्शन है तो कई सारे ऑफिसर को ट्रांसफ़र किया जाता है एक साइड से दूसरी साइड, क्योंकि गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं डील करता है, एडमिनिस्ट्रेशन पावर भी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के पास पर्टिकुलर टाइम फ्रेम में रहती है। ठीक है, तो ये कुछ चीज़ें हैं जो यहाँ पर डिस्कशन की गई है। इसके अलावा इसमें कई सारी चीज़ होती है, मॉल प्रैक्टिसेस क्या है कि जो एक तरीके से लालच कह सकते हैं, इस तरह की चीज़ें क्या हो सकती है। For example election commission of India ने केरला के अंदर जो कोई एक सप्लाई किट थी जिसके अंदर राइस, पल्सेज, कुकिंग ऑयल और इस तरह की आइटम थे, उनको बैन कर दिया था, स्टॉप कर दिया, क्योंकि उनका मानना था कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का वोलेशन है। लेकिन ये इम्पोर्टेंट भी थी क्योंकि कोविड नाइन्टीन के बाद ये कहीं ना कहीं जो है वो इम्पोर्टेंट मानी जाती थी सब लोगों को सप्लाई करना। लेकिन मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट में किस तरह के आइटम्स आते हैं और माल प्रैक्टिसेस होती है, तो इसको लेकर Subramaniam Balaji versus government of Tamil Nadu और एंड ओर्स करके एक केस था, उसमें इसके बारे में डिफाइन किया गया। तो ये कुछ चीज़ें हैं और वेरियस चीज़ें बताई गई और लास्ट में इंसाइटफुल वर्ड्स के रूप में एक वर्ड यूज़ किया गया है। एसी जोस जोस वर्सेस सिवान पिल्लई का एक केस है, उसमें बताया गया किसी भी जो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है उसको एक, एक आर्बिट्री पावर नहीं दी जा सकती। रीज़न इज़ दैट कि अगर आर्बिट्री पावर किसी भी बॉडी को दी गई, चाहे वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ही क्यों ना हो, तो एक कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस हमें देखने को मिल सकता है। तो तीन एडिटोरियल आज इंपॉर्टेंट थे, तो हमने डिस्कशन किया। इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर एट पे। पेज नंबर एट पे दो इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट हो सकती है। पहला, CBI to study Supreme Court order in ISRO case to decide on further action. इनके बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। नाम्बी नारायण के पूरे के पूरे केस को लेकर, नाम्बी नारायण एक इम्पॉर्टेंट साइंटिस्ट थे और 1994 के आसपास जब ये क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे थे तब इनके खिलाफ एक एलिगेशन लगाया गया कि जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट है ये दूसरी कंट्रीज़ को सप्लाई करते हैं। एक तरीके से जासूसी का आरोप इनके खिलाफ लगा था। बाद में इस, ये सारे आरोप जो है वो बेसलेस या निराधार साबित हुए और उसके बाद इनके इस पूरे सिनेरियो में एक कमेटी गठित की जाती है सुप्रीम कोर्ट द्वारा, डी के जैन लीड करेंगे उसको, और पूरा मामला जो सीबीआई में ये कहीं ना कहीं जाएगा। सीबीआई बेसिकली ये इन्वेस्टिगेशन करेगा कि कौन लोग इसमें रिस्पॉन्सिबल थे, जिन्होंने कौन पुलिस वाले, कौन पर्सन जो इसमें रिस्पॉन्सिबल थे, जिनकी वजह से क्योंकि अगर आप देखेंगे 20-22 साल, 20, अ, लगभग 24-25 साल जो है इनकी ज़िंदगी के ख़राब हो गए। उस टाइम जब ये एक important technology cryogenic engine technology important मानी जाती है, वो वहाँ पर काम कर रहे थे और एक साइंटिस्ट को हमने कहीं ना कहीं खो दिया, ये एक इम्पोर्टेंट है। इसके बाद हालांकि इनको कंपनसेशन दिया गया 50 लाख रुपए, लेकिन किसी व्यक्ति का साइंटिस्ट रोल को जो है वो, अ, पैसे से या मॉनेटरी पर्पज़ से उसको काउंट नहीं किया जा सकता, ये एक इम्पोर्टेंट है। इस पूरे मामले को इन्वेस्टिगेशन किया जा रहा है कमेटी के द्वारा और सीबीआई इस पूरे मामले में एनालिसिस कर रही है। इसके बाद इसी पेज पे जो एक इम्पोर्टेंट न्यूज़ हो सकती है वो ये बैट विद स्टिकी डिस्क करके एक ये मिली है और ये मेघालय के नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी से मिली है। अब कई लोगों को लगेगा कि इस तरह की चीज़ें क्या एग्जामिनेशन में पूछी जाती है, तो मैं ये आपको बता दूं कि जितनी भी स्पीसीज न्यूज़ में रहती है और अगर आप वो द हिंदू में पर्टिकुलर आई है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ लॉजिक हो सकता है। और मैं, अ, क्योंकि UPSC में wild life sanctuary, national park, Ramsar site या बायोस्फीयर रिजर्व ये इंपॉर्टेंट हो सकती है और कई सारे रीजन है, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के साथ आपका फॉरेस्ट सर्विसेज का प्री भी इंक्लूड है, तो डेफिनेटली क्वेश्चन का नंबर जो इंक्रीज हुआ है और आने वाले टाइम में भी पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आप ध्यान रखेंगे। और biosphere reserve, national park, wild life sanctuary, Ramsar site जितनी भी न्यूज़ में रहती है प्लीज़ उनको नोट डाउन करेंगे और आप उनको स्टडी करते रहेंगे। तो ये एक नोंगखाइलम वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है मेघालय के अंदर, उसमें ये न्यूज़ में रही और जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने इसमें एनालिसिस किया है इस पूरे के पूरे, अ, इन्फॉर्मेशन को लेकर। इसमें बताया गया कि ये जो, अ, स्पीसीज है वो भारत के अलावा भारत में पहली बार इस तरह की स्पीसीज देखने को मिली है। इससे पहले, अ, सदर्न चाइना, वियतनाम, थाईलैंड और म्यांमार, यहाँ पर भी इस तरह की स्पीसीज जो है वो देखने को मिली है। तो ये आप छोटी-छोटी इन्फॉर्मेशन जो है वो नोट करेंगे। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ पर है ये आपको नीचे कमेंट करना, और क्या जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया किसी मिनिस्ट्री के अंडर काम करता है या नहीं, ये भी आपको नीचे कमेंट करना है। पेज नंबर 8 से आपके लिए एक ब्रीफ में क्वेश्चन है। पेज नंबर 9 पे कोई खास पर्टिकुलर न्यूज़ नहीं है, लेकिन एक आर्टिकल दिया गया है अनअकैडमी वालों का, और आर्टिकल जो है वो क्योंकि महिपाल सिंह राठौड़ साहब ने लिखा है, डॉक्टर महिपाल सिंह राठौड़, इनका ये एडिटोरियल हम पढ़ेंगे। ब्रीफ में समराइज फॉर्म में देखेंगे क्या इन्होंने मेजर बातें बोली है। और ये बेसिकली आर्टिकल है पीएलआई यानी प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम को लेकर और कैसे ये काम करती है, तो उसके बारे में पढ़ेंगे। हमने देखा कि पेंडेमिक के बाद कैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आत्मनिर्भर भारत करके कैंपेन लॉन्च किया, उनको लेकर और प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव्स है क्या, उन सब चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। भारत 1947 में आज़ाद होने के बाद हमने अपनी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को खासकर सोशलिस्टिक प्रिंसिपल के बेसिस पर फॉरेन इन्वेस्टमेंट कंपनीज को फॉर्म किया और कहीं ना कहीं एक इन्वेस्टमेंट में कह सकते हैं कि अपने आप को सेल्फ सफिशिएंट जैसी चीज़ों को लेकर हमने प्लानिंग कमीशन और सारी चीज़ें बनाई। लेकिन आप जानते हैं किसी भी कंट्री में, आप दुनिया की कोई भी इकोनॉमी देख लीजिएगा, वो अपने आप में कंप्लीट सेल्फ जो है वो सफिशिएंट नहीं हो सकती। हालांकि बहुत सारी चीज़ों में आप कह सकते हैं कि डिपेंडेंसी को रिड्यूस किया जा सकता है। इनके बाद कई सारी घटनाएं होती हैं और भारत ने अपने लेवल पर इंडस्ट्री को मॉडर्नाइजेशन करने की कोशिश करी। 1978 के बाद जब चाइना और दूसरी इकोनॉमीज ने अपने आप को ओपन करना शुरू किया तो 1991 के बाद भारत में, चाहे वो हमारी मजबूरी मान लीजिए, ज़रूरी मान लीजिएगा, हमने एक अपनी इकोनॉमी को एलपीजी के थ्रू जो है वो खोलना शुरू किया। इनके बाद 2020 में और पेंडेमिक ने कई सारी चीज़ें बदल के रख दी है और पूरी दुनिया की इकोनॉमी को कहीं ना कहीं चेंज कर दिया है। इसके बाद आत्मनिर्भर भारत और सेल्फ सफिशिएंट का एक कंसेप्ट आता है और इसको, इस कंसेप्ट का पर्पज़ बेसिकली क्या है, जब प्राइम मिनिस्टर साहब फोकस करते हैं कि भारत में वेरियस लोकल इंडस्ट्री को के थ्रू जो है जॉब को क्रिएट किया जा सकता है और अनएम्प्लॉयमेंट प्लेग को कहीं ना कहीं रिड्यूस किया जा सकता है, उसमें डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। तो प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव क्या है कि जितनी भी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, सबसे पहले ये अप्रैल में जब शुरू किया गया था तब इलेक्ट्रॉनिक्स को लेकर टारगेट किया गया था, यानी इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग को फोकस करना, गवर्नमेंट की तरफ से सपोर्ट करना, राइट। इसके बाद 10 और सेक्टर में इसमें इंक्लूड कर दिए गए, जिनमें आप देखेंगे इसमें फूड प्रोसेसिंग है, बैटरी स्टोरेज है। बैटरी स्टोरेज इंपॉर्टेंट हो सकता है क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया या हमारा एक प्लानिंग है कि हम अपने व्हीकल को जो है इलेक्ट्रिकल व्हीकल में ट्रांसफॉर्म करेंगे। उसके लिए हमें रिक्वायरमेंट क्या होगी कि बैटरी स्टोरेज होनी चाहिए या बैटरीज की जो कैपेसिटीज़ है उसको हम लोग इम्प्रूवमेंट करें और ख़ासकर लिथियम वाली जो बैटरी उनको उनके प्लांट्स हमारे यहाँ पर लगे, उनमें एक इम्प्रूवमेंट देखने को मिले। इनके इनके अलावा ऑटोमोबाइल कंपोनेंट है या उनके एक स्पेशलिटी स्पेशलिटी स्टील को लेकर हो, ये सारी चीज़ों को लेकर सपोर्ट करना। इनमें अगर आप देखेंगे राइट डायरेक्शन के अंदर अप्रोच के बारे में बताया गया कि पीएलआई के को लेकर जो लगभग 130 फार्मास्यूटिकल कंपनीज के थ्रू एक्सप्रेस किया गया इंटरेस्ट में इंटरेस्ट इसमें, और एपीआई, खासकर एपीआई बहुत इंपॉर्टेंट है। एपीआई का मतलब है कि जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट जो होते हैं, यानी जो वैक्सीन को बनाने में, किसी भी दवाई को बनाने में एक, एक इंग्रेडिएंट की तरह काम करते हैं, वो उनका इंपॉर्टेंट रोल है। इनके अलावा इसमें वाइट गुड एक वर्ड यूज़ किया गया। वाइट गुड के अंदर एयर कंडीशनर और एलईडी लाइट्स को लेकर भी इंपॉर्टेंट है। इनमें अगर आप देखेंगे पूरे सिनेरियो के अंदर कैसे पेंडेमिक के दौरान हम अपने आप को, हमारी इकोनॉमी को जो है वो मोटिवेट करेंगे और फोटोवोल्टाइक मॉड्यूल को भी कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। इनमें बेटर फ्यूचर को बना, बनाने के लिए कैसे काम किया जा सकता है उस पर्टिकुलर चीज़ पर भी इन्होंने लिखा कि एंटायर पॉपुलेशन में हमने हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, क्वालिटी हेल्थ केयर की एक्सेस हर किसी के पास हो। और कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक ने हमारे पब्लिक हेल्थ सिस्टम को कहीं ना कहीं एक्सपोज भी किया है कि इस तरीके का जो हमारा हेल्थ, हेल्थ केयर सिस्टम है वो प्रेजेंट करता है। इनके अलावा ह्यूमन हिस्ट्री के अंदर बहुत सारी हमने, अ, प्रॉब्लम देखी, लेकिन इस, इस बार इसी मंथ की बात करें तो सी ओ टू का जो एमिशन है एटमॉस्फेरिक रिच, अ, वो कहीं ना कहीं हाईएस्ट लेवल पर हमें देखने को मिलेगा। क्लाइमेट कैटास्ट्रोफ ये आप देखेंगे, यानी क्लाइमेट चेंज के जो इम्पैक्ट है, चाहे फ्लड हो, ड्राउट्स हो, साइक्लोन हो, इरेटिक मानसून हो, और इसकी वजह से मैसिव इकोनॉमिक डैमेज जो है हमें देखने को मिलता है। पीएलआई जो है एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है और ये इंपॉर्टेंट रोल इसलिए प्ले, प्ले कर सकता है क्योंकि आने वाले टाइम में जब फॉसिल फ्यूल को रिप्लेस करेंगे high efficiency solar photovoltaic modules के थ्रू, तब ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। और दुनिया भर के देश ये प्लानिंग कर रहे हैं कि जो इस टाइम हम फ्यूल को यूज़ कर रहे हैं वो आने वाले टाइम में हाइड्रोजन फ्यूल से रिप्लेस कर दिया जाए, यानी एडवांस टेक्नोलॉजी या इस तरह की टेक्नोलॉजी जो कि, अ, एक फ्यूल एफिशिएंट भी हो और एनवायरनमेंट को भी पोल्यूट न करे। इनको लेकर डिस्कशन इस पर्टिकुलर चीज़ों में किया गया और इसके लिए रिक्वायरमेंट है ये ड्रीम तभी साब-, सही साबित हो सकता है जब इसमें इन्वेस्टमेंट करेंगे और ग्रीन टेक्नोलॉजी और कमोडिटीज़ पर हम लोग फोकस करेंगे। इसके बाद पेज नंबर टेन पे जो है एक ब्रीफ इन्फॉर्मेशन है, वो है ऑक्सीजन प्लांट को जो है सैंक्शन कर दिया गया है। 162 ऑक्सीजन प्लांट को सैंक्शन कर दिया गया और भारत के अलग-अलग स्टेट के अंदर यो, ये जो है सैंक्शन किया जाएगा। इसमें पी एस से एक वर्ड यूज़ किया गया है जिसका नाम है प्रेशर स्विंग एब्जॉर्प्शन करके। और कोविड नाइन्टीन के दौरान अब जो सेकेंड वेव हम देख रहे हैं इसमें एक प्रॉब्लम जो आ रही है वो है हाइड्रोजन की शॉर्टेज को लेकर। तो उसको लेकर कहीं ना कहीं वेरियस जगह पर प्लांट लगाया गया ताकि इसकी शॉर्टेज ना हो। ये इसेंशियल है कोविड नाइन्टीन के ट्रीटमेंट में, या क्योंकि एक ब्रीथिंग प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए प्रॉपर ऑक्सीजन सप्लाई का होना ज़रूरी है, तो उसको मेंटेन करने के लिए वेरियस, अ, प्लान को सैंक्शन किया गया और इम्प्लीमेंटेशन किया गया। इसी तरीके की जो रेलवे है वो ऑक्सीजन एक्सप्रेस, अ, ट्रेन जो है वो चलाएगी। इनके अलावा इंडस्ट्रियल जो यूज़ होते हैं ऑक्सीजन का, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर को छोड़ के एक रिस्ट्रिक्ट कर दिया गया है अप्रैल 22 से, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। कुछ इंपॉर्टेंट सेक्टर जैसे जो वाइल्स बनाते हैं या फार्मास्यूटिकल्स है, refineries, steel plant, nuclear energy facility, oxygen cylinder, waste water treatment plant है, फूड एंड वाटर प्योरीफिकेशन है, इनको छोड़ के ऑक्सीजन जहाँ पर यूज़ की जाती है इंडस्ट्रियल सेक्टर में उसको 22 अप्रैल से फिलहाल कुछ दिनों के लिए रोक दिया जाएगा, तब तब तक एक जो सप्लाई जो प्रॉपर कंटिन्यू न हो जाए तब तक, ठीक है।
इसके बाद पेज नंबर तेरह पे जो वर्ल्ड अफेयर है, इसमें दो तीन इन्फॉर्मेशन है। पहला, यूनाइटेड स्टेट्स और चाइना के बीच में क्लाइमेट क्राइसिस को लेकर एक कोऑपरेटिव या वो दोनों एक दूसरे को मदद करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि चाइना और यूएस दोनों ऐसी कंट्री है जो दुनिया में सबसे ज़्यादा कार्बन एमिशन करती है, कार्बन को प्रोड्यूस करती है, सी ओ टू को प्रोड्यूस करती है और दोनों की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी इंपॉर्टेंट है। अप्रैल 22 और अप्रैल 23 को जो बाइडेन जो कि यूएस के प्रेसिडेंट है वो होल्ड करेंगे एक इंटरनेशनल समिट इस पर्टिकुलर टॉपिक को लेकर और इसी चीज़ को लेकर ये इंपॉर्टेंट है। और ये बोला गया कि यूनाइटेड स्टेट और चाइना, जब हम जो बाइडन ने शपथ ली थी या एक तरीके से व्हाइट हाउस के अंदर उन्होंने पोस्ट को होल्ड किया था, तब उन्होंने एक तरीके से डिस्कशन भी किया था कि चाइना के साथ जो यूएस के रिलेशन अच्छे हो सकते हैं तो उसमें एक फील्ड जो होगा वो क्लाइमेट हो सकता है। तो क्लाइमेट को लेकर दोनों के बीच में कोई इतना मतभेद नहीं है और दोनों कंट्रीज इस बात को लेकर एग्री करते हैं कि जो इश्यूज हैं उनको रिजोल्व किया जाए और क्लाइमेट क्राइसिस में जितनी अर्जेंसी है या सीरियसनेस इस पर्टिकुलर इशू को लेकर है, उन दोनों दोनों कंट्रीज़ का एक इंपॉर्टेंट रोल है। क्लाइमेट चेंज की जो एक, एक तरीके से आप सबमिट कर सकते हैं जिसको यूएस होल्ड करेगा, उसमें सभी कंट्रीज़ को, खासकर मेजर कंट्रीज़ को इनवाइट किया गया है। और बिगेस्ट पोल्यूटेंट होने के नाते चाइना की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है कि वो अपने जो नेशनल एमिशन प्लान है उसको कहीं ना कहीं और ज़्यादा उसमें इम्प्रूवमेंट करे या और ज़्यादा जल्दी टारगेट हासिल करने को लेकर प्लानिंग करे। और आने वाले टाइम में फॉसिल फ्यूल्स को जो है वो प्लेनेट, जो हमारे प्लेनेट को वार्म कर रहे हैं उसको कहीं ना कहीं रिड्यूस किया जा सके, इस बात की इंश्योरिटी को लेकर ये कंट्री काम करे, इस बात को लेकर डिस्कशन पर्टिकुलर इस डिस्कशन के अंदर हुआ। और चाइना और चाइना का एक कंसर्न जो हमेशा रहता है, चाइना ये मानता है कि इस चीज़ को लेकर एक पॉलिटिकल या जियो पॉलिटिकल प्रेशर क्रिएट नहीं करना चाहिए किसी भी कंट्री को लेकर, या ट्रेड बैरियर्स जो है वो नहीं लगाने चाहिए। यानी अंत में वो एक बात जो हमेशा बोलता है कि ट्रेड बैरियर नहीं होने चाहिए अननेसेसरी, क्योंकि उसका असर जो दुनिया भर के देशों पर पड़ता है। इसके बाद छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन है, फॉर एग्जांपल सऊदी अरबिया और ईरान के बीच में क्या बातचीत फिर से शुरू हो सकती है, ये रिपोर्ट है, क्योंकि सऊदी अरबिया और ईरान के जो रिलेशन है वो बिल्कुल अच्छे नहीं है। बिल्कुल अच्छे ना होने के पीछे रीज़न क्या है कि 2016 के बाद इनका, क्योंकि एक इनके ईरान के कोई क्लेरिक थे या रिलीजियस गुरु थे, उनकी हत्या कर दी गई थी, उसके बाद रिलेशन जो है वो बिल्कुल बैकडोर पे। ये कहीं ना कहीं डिस्कशन है कि इराक के प्राइम मिनिस्टर के थ्रू दोनों कंट्रीज़ के बीच में रिलेशन जो है वो डिस्कशन किए जा सकते हैं। और इसमें लेबनान का इशूज़ हो चाहे यमन में जो इशू हो, उनको कहीं ना कहीं रिजोल्व करने को लेकर डिस्कशन किया जा सकता है। लेबनान में एक अटैक हुआ था, आपको याद होगा, एक विस्फोटक की वजह से अटैक हुआ था। वो किस वजह से, कौन सा उसमें केमिकल यूज़ किया गया, अगर किसी को ध्यान हो तो आप नीचे कमेंट करेंगे। लेबनान इस टाइम एक पॉलिटिकल वैक्यूम जो फेस कर रहा है, और उसके बाद क्योंकि लेबनान के अंदर हिजबुल्लाह मूवमेंट जिसको बोलते हैं, हिजबुल्लाह मूवमेंट क्या है बेसिकली, ईरान सपोर्ट करता है इस ग्रुप को, ठीक है। और क्योंकि ये टेररिस्ट ग्रुप बोल सकते हैं या आप इसको बोल सकते हैं कि एक अपने आप में पावर हासिल करने का एक एफर्ट बोल सकते हैं।
ईरान का, ठीक है। इसी तरह की प्रॉब्लम जो यमन में जो लगातार फेस कर रहे हैं, यमन मैंने पहले ही बताया कि यमन एक ऐसी कंट्री है जो जिसमें दूसरी कंट्रियां फाइट कर रही है, जिसमें सऊदी अरेबिया है, यू यूएई ने कहीं ना कहीं अभी बैकड्रॉप लिया था कि यूएई इसमें पार्टिसिपेट नहीं करेगा। इसके बाद ईरान है, और जो बाइडन की जो नई पॉलिसी उसमें ये सपोर्ट भी किया गया सऊदी अरेबिया को वो सपोर्ट नहीं करेगा फाइनेंशियली इस पर्टिकुलर कंट्री को, राइट। तो इस वजह से रिपोर्ट में है, हालांकि दोनों ऑफिशियल दोनों तरफ से ऑफिशियली कोई भी नोटिफिकेशन इस तरह का नहीं है। आसियान की एक मीटिंग होने वाली है और उसमें म्यांमार के क्राइसिस को एनालिसिस किया जाएगा। तो आप लोगों को एक एक और क्वेश्चन जो कमेंट करना है कि आसियान का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर है, वो नीचे कमेंट करेंगे। तो आज के इस कंप्लीट द हिंदू में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।